नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल bankingknowledge में। इस वीडियो में जानेंगे bank of baroda और canara bank के बारे में। यदि आप इनमें से अकाउंट खुला लिए हैं या फिर आप अकाउंट खुलाना चाहते हैं, आपको इनके साथ कौन-कौन सी सर्विस मिलेगी और उस सर्विस के ऊपर आपको कितना चार्ज पे करना होगा, तो आपको इस वीडियो में सारी जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो के अंत तक बने रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो से संबंधित किसी प्रकार की समस्या हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। चलिए जान, यदि आप bank of baroda में अकाउंट खुलाना चाहते हैं तो आप इनका अकाउंट ऑनलाइन भी खुला सकते हैं या फिर bank of baroda के किसी ब्रांच में जाकर के आप इसका अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जब आप ऑनलाइन सेविंग अकाउंट इसका ओपन कीजिएगा तो आप जीरो रुपये के साथ इसका अकाउंट ओपन कर सकते हैं। वहीं आप किसी ब्रांच में या फिर सीएसपी पॉइंट में जाके अकाउंट ओपन कीजिएगा तो आपको उसके ऊपर कुछ राशि जमा करना पड़ेगा। मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो दो सौ रुपया है। आपको मिनिमम दो सौ रुपया अपने बैंक अकाउंट में जमा करना होगा, वो फर्स्ट टाइम अकाउंट ओपन के दरमियान। वहीं पे canara bank की बात कर लिया जाए, आप जब canara bank का ऑनलाइन अकाउंट ओपन कीजिएगा तो आपको इसके साथ कोई भी राशि जमा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जीरो रुपये के साथ अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जब आप किसी सीएसपी पॉइंट में या फिर canara bank के ब्रांच में जाकर के अकाउंट ओपन कीजिएगा तो आपको मिनिमम रिक्वायरमेंट पाँच सौ रुपये का पड़ेगा। आपको कम से कम पाँच सौ रुपया अपने अकाउंट में जमा करना होगा, तभी आप उनका अकाउंट ओपन कर सकते हैं फर्स्ट टाइम। ये रूरल क्षेत्र के लिए है, अर्थात ग्रामीण क्षेत्र के लिए। यदि आप शहरी क्षेत्र में आते हैं तो आपको कम से कम एक हज़ार रुपया अपने अकाउंट के साथ खुलाना होगा, तभी आप इनका सारी सर्विस का यूज कर सकते हैं। अकाउंट मेंटेनेंस की बात किया जाए तो आप bank of baroda का जब अकाउंट खुला लिए हैं या फिर खुलाइएगा तो आपका जो इसका अकाउंट मेंटेनेंस करना होगा, अकाउंट मेंटेनेंस आप एक हज़ार रुपये के साथ करना पड़ेगा। यदि आपके अकाउंट में एक हज़ार से कम हुआ तो आपका उनके ऊपर कुछ चार्ज लग जाएगा। वहीं canara bank का बात कर लिया जाए तो आप canara bank का जब अकाउंट मेंटेनेंस कीजिएगा तो आपको इनके ऊपर भी, अगर ग्रामीण क्षेत्र में आते हैं तो आप पाँच सौ रुपये के साथ अकाउंट मेंटेनेंस कर सकते हैं। यदि आप शहरी क्षेत्र में आते हैं तो इनका अकाउंट एक हज़ार रुपये के साथ आपको मेंटेनेंस करना होगा। यदि आपके अकाउंट में एक हज़ार रुपये से कम हुआ तो आपको इसके ऊपर तीस रुपये का चार्ज कट जाएगा, वो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक कट जाएगा अकाउंट मेंटेनेंस के चार्ज के रूप में। अगर बात कर लीजिए आपकी सर्विस के बारे में तो आपको bank of baroda में जब अकाउंट खुलाइएगा तो आपको इनके साथ एटीएम कार्ड की सुविधा मिल जाएगी, मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी मिल जाएगी और इंटरनेट बैंकिंग और एसएमएस अलर्ट की सुविधा मिल जाएगी और आपको चेकबुक की फैसिलिटी मिल जाएगी। वहीं आपको canara bank में भी ये सारी फैसिलिटी देखने को मिलेगा, एटीएम, Mobile banking, internet banking, SMS alert और चेकबुक, ये सारी फैसिलिटी आपको दोनों बैंकों के द्वारा मिल जाएगी। चलिए जानते हैं कि यदि आप इनका एटीएम लीजिएगा तो आपको एटीएम लेने के ऊपर आपको कितना चार्ज देना होगा इन बैंकों को। चलिए बात करते हैं। यदि आप Canara bank का एटीएम कार्ड लीजिएगा तो आपको इनके ऊपर फर्स्ट टाइम जब आप लीजिएगा तो आपको एक सौ रुपया चार्ज देना होगा वो एटीएम कार्ड इशू करने के लिए। आपको फर्स्ट टाइम एक सौ रुपया चार्ज देना होगा, तभी आप उनका एटीएम यूज कर सकते हैं। अगर bank of baroda की बात कर लिया जाए तो आप इनका भी जब फर्स्ट टाइम एटीएम लीजिएगा तो आपको इनके ऊपर भी एक सौ रुपये का चार्ज देना होगा वो फर्स्ट टाइम एटीएम इशू करने के लिए। अगर एटीएम मेंटेनेंस की बात कर लिया जाए तो आपको जब उस एटीएम कार्ड को लीजिएगा और आपका एक साल पूर जाए उस एटीएम कार्ड को, जो अगले साल आपको चार्ज लगेगा उसी एटीएम कार्ड के लिए Canara bank में आपको डेढ़ सौ रुपये का चार्ज देना होगा उस एटीएम कार्ड को यूज करने के लिए, जब आपका उनका एक साल पूर जाएगा। तो अगर bank of baroda की बात कर लिया जाए तो आपको इनके ऊपर एक सौ बीस रुपया प्लस जीएसटी लगेगा, वो एटीएम मेंटेनेंस के तौर पे आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगा। अगर आपका कार्ड कहीं गुम हो गया हो या टूट गया हो या फिर आपका चिप कार्ड ख़राब हो गया हो, आप उसे रिप्लेसमेंट जब करवाइएगा दोबारा आपके, तो उसके ऊपर bank of baroda में आपको कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, अर्थात आप जीरो रुपये के साथ दूसरा एटीएम कार्ड इशू कर सकते हैं। वहीं आपको Canara bank में इसी एटीएम कार्ड को जब दोबारा लीजिएगा आप एटीएम खो जाने की स्थिति में या फिर किसी कारणवश आपका एटीएम चिप कार्ड ख़राब हो गया हो, तो आप उस एटीएम कार्ड को जब दोबारा मंगाइएगा आपको इसके ऊपर पचास रुपये का चार्ज देना होगा, वो रिप्लेसमेंट चार्ज के तौर पे आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग की। आपको दोनों ही बैंकों के द्वारा मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी मिल जाएगी। अगर मोबाइल बैंकिंग की बात कर लिया जाए आपको bank of baroda में एम कनेक्ट करके नाम से एप्लीकेशन मिलेगा प्ले स्टोर पे, जिसकी मदद से आप डाउनलोड करके सारी फैसिलिटी का लाभ ले सकते हैं। वहीं आपको Canara bank में कैंडी ना कैंडी मोबाइल एप्लीकेशन के नाम से आपको Canara bank का ऑफिशियल एप्लीकेशन मिल जाएगा, जिसका इस्तेमाल करके आप एक दिन में दो लाख तक की मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और उसमें आपके खाते की सारी जानकारी दी हुई रहेगी, जैसे कि आपके आधार कार्ड जुटा हुआ है या फिर नहीं, तो आप वहाँ से जोड़ भी सकते हैं, अपना मोबाइल नंबर भी चेंज कर सकते हैं, या फिर अपने अकाउंट में किनका नॉमिनी है, आपके फैमिली में कौन नॉमिनी दिए हुए हैं, आप अगर भूल गए हैं तो आप वहाँ से चेक भी कर सकते हैं। आपको bank of baroda में भी ये सारी फैसिलिटी मिल जाएगी। आप वहीं से दूसरा एटीएम कार्ड, अगर आपका एटीएम कार्ड कहीं गुम हो गया हो तो आप उसे ब्लॉक या अनब्लॉक भी कर सकते हैं। ये सारी फैसिलिटी आपको दोनों बैंकों के मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी के तौर पे मिल जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं अब अकाउंट मेंटेनेंस के बारे में।
सॉरी इंटरनेट बैंकिंग के बारे में आपको दोनों ही बैंकों के द्वारा इंटरनेट बैंकिंग की भी फैसिलिटी मिल जाएगी। यदि आप bank of baroda का इंटरनेट बैंकिंग यूज कीजिएगा तो आपको उनमें सारी फैसिलिटी देखने को मिलेगा, जैसे कि आप अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, अपने अकाउंट के साथ अपना आधार नंबर जोड़ सकते हैं। यदि आपका आधार नंबर नहीं जुड़ा हुआ तो और आपके नॉमिनी को भी आप अपडेट कर सकते हैं। यदि आप किसी नॉमिनी को दे दिए, आप चाहते हैं कि हम नॉमिनी चेंज कर दे, तो आप इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से नॉमिनी को भी चेंज कर सकते हैं। यही फैसिलिटी आपको canara bank में भी देखने को मिल जाएगी। ये सारी सर्विस आप canara bank के साथ भी कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं एसएमएस चार्ज के बारे में। यदि आप bank of baroda में अकाउंट खुलाइएगा तो आपको इनके ऊपर कुछ एसएमएस चार्ज लगेगा, तो वो एसएमएस चार्ज आपको प्रत्येक महीना पंद्रह रुपया प्लस जीएसटी करके आपको देना होगा। वो एसएमएस चार्ज आपको bank of baroda ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से काट लिया जाएगा। वहीं canara bank का बात कर लिया जाए तो आपको प्रत्येक महीना पाँच रुपया करके आपके अकाउंट से कट जाएगा वो एसएमएस चार्ज के रूप में। जब आप एटीएम से पैसे निकालिएगा या जमा कीजिएगा, जो उसका एसएमएस आएगा या फिर जो भी आप अपने अकाउंट के साथ लेन देन कीजिएगा उसका जो एसएमएस आएगा तो उस एसएमएस चार्ज के रूप, रूप में आपके अकाउंट से पाँच रुपया canara bank प्रत्येक महीने काट लेगा। वो आपको एसएमएस चार्ज के रूप में आपके अकाउंट से काट लिया जाएगा। चलिए बात करते हैं आप चेकबुक के बारे में। आपको दोनों बैंकों के द्वारा चेकबुक की भी फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी। यदि आप bank of baroda में अकाउंट खुलाइएगा तो आपको इनके साथ जो चेकबुक मिलेगी वो फर्स्ट टाइम के लिए जब आप इसका 50 पेज का चेकबुक लीजिएगा आपको इसके ऊपर एक सौ तीस रुपये का चार्ज देना होगा, वो एक सौ पचास रुपये सॉरी पचास पेज की चेकबुक के लिए। वहीं यदि आप bank of baroda का 100 पेज का चेकबुक आप जब इशू कीजिएगा तो आपको उसके ऊपर दो सौ रुपये का चार्ज देना होगा, वो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक कट जाएगा। वहीं यदि canara bank का बात कर लिया जाए तो आपको canara bank के ऊपर भी चार्ज देना होगा। मान लीजिए यदि आप इनका 20 पेज का चेकबुक लीजिएगा फर्स्ट टाइम तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, आपको इसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। वही जब आप सेकेंड टाइम इसका चेकबुक लीजिएगा तो आपको इसके ऊपर कुछ चार्ज देना होगा। उस चार्ज का मैं लिस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के वहां से चेक कर सकते हैं। तो आई होप कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो से संबंधित किसी प्रकार की समस्या हो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you for watching this video. धन्यवाद।